हाँ भाई बच्चों कैसे हो? बढ़िया। तो लास्ट लेक्चर में रेजोनेंस के केसेस चल रहे थे बेटे, है ना। तीन केसेस हम कर चुके थे। एक तो मल्टीपल मल्टीपल बॉन्ड का किया था हमने, multiple bond positive and multiple bond negative, ये शायद हम तीन केस डिस्कस कर चुके थे, ठीक है। तो मैं एक क्वेश्चन करवाता हूं पहले, उनको एक बार डिस्कस करेंगे, कुछ क्वेश्चन हैं सॉल्व करने की कोशिश करना, ठीक है। जैसे फर्स्ट यही है बेटा, यदि आपको ध्यान हो लास्ट टाइम हमने एक ऐसा क्वेश्चन किया था जिसमें चार्ज नेगेटिव था, है ना। तो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाइए और स्टेबिलिटी बताइए, राइट। कीजिए शाबाश, ठीक है। तो ये हमारे तीन स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं, इजी है स्ट्रक्चर बनाना तो बेटे। हाइब्रिड कैसे बनाएंगे बच्चों? तो this is your hybrid structure. Positive charge जहां जहां आए वहां क्या दिखा दो, डेल पॉजिटिव। यहां तक क्लियर है? मुझे बताइए what will be the stability order. यदि इसको हम फर्स्ट रख रहे हैं, this is your second and this is your third. Obvious second और थर्ड की तो बेटा स्टेबिलिटी इक्वल रहेगी, दोनों क्या है, इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर्स हैं। फर्स्ट आपका डिफरेंट है, ठीक है। एक चीज क्या ध्यान रखनी है अब आपको, सेकंड थर्ड में क्या लग रहा है आपको, लीनियर कंजुगेशन है, सारे इन्वॉल्व हो रहे हैं, double single double single positive conjugation है। इसमें कंजुगेशन नहीं, इसमें है क्रॉस कंजुगेशन, पर ये रीजन नहीं है, याद कीजिए लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था, है ना। इसमें क्या रीजन है बेटा, ध्यान क्या रखेंगे बेटा कि पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी जितनी कम हो जाएगी, बोलो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, है ना, ये तो है। तो देखिए एक बार कहां पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी कम है, इधर sp2 कार्बन बेटे, और यहां भी कार्बन कैसा है, sp2, sp2, sp2 is electron withdrawing, right. यदि ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा अपनी तरफ तो पॉजिटिव चार्ज और ज्यादा बढ़ने की कोशिश होगी, बोलो भाई खींच रहा है ना इलेक्ट्रॉन, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई, यानी पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हुआ, तो स्टेबिलिटी कम होगी, राइट है। हाँ बोलो, दोबारा बोले, ओके, sp2 कार्बन है, इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ विड्रॉ करेगा, पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हो जाएगा, स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। समझ रहे हो बेटे? इलेक्ट्रॉन खींचना का मीनिंग क्या है? उस सेंटर पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ना। क्लियर हो गया? तो ये क्या शो कर रहे हैं? माइनस आई इफेक्ट, ये भी माइनस आई इफेक्ट। इससे क्या होगा, यहाँ जो पॉजिटिव चार्ज है ये क्या हो जाएगा? Increase, so stability will be decrease, right है। यहां देखिए इधर, इधर ये कार्बन कौन सा है बेटा? sp3 कार्बन है, क्लियर है ना? sp3 कार्बन क्या काम करेगा? यह है electron donating, it will show which effect? Plus I effect. यानी इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ जाएंगे? पॉजिटिव की तरफ जाएंगे। यानी यहां पर जो ये पॉजिटिव चार्ज है ये क्या होगा बेटा? डिक्रीज, यानी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी? इंक्रीज। क्लियर हो गया आपको, है ना? तो what will be the stability order right now? क्या आएगा बेटा? Second is equal to third, then your first. Okay, any doubt? बढ़ा जाए आगे, ठीक। आगे देखो बेटा, तो हम फोर्थ केस पर आते हैं। यहां पर क्या है बेटा? Multiple bond and lone pair का कंजुगेशन है। लोन पेयर कंजुगेशन, कंजुगेशन समझते हो ना बेटा? यानी रेजोनेंस कौन शो कर रहा है अभी यहां पर? मल्टीपल बॉन्ड और लोन पेयर, ठीक है। चलिए लाइक दिस, एक मैं समझा देता हूं, बाकी आप खुद कोशिश करना। लोन पेयर, सिंगल, डबल। अब क्या करना है बेटा, यहां पर क्या ध्यान रखोगे बताओ मुझे। हाँ, सबसे पहली बात तो क्या याद रखना है कि only one lone pair per atom, per atom बेटा, ठीक है, will participate in, will participate in resonance. Clear है? जैसे यहां पर ऑक्सीजन में दो हैं तो दो रहने दीजिए, पर इन्वॉल्व कितने होंगे बेटा बोलो? सिर्फ एक ही इन्वॉल्व होगा, ये चीज याद रखेंगे। सेकेंडली बेटे, लास्ट टाइम मैंने आपको ये बताया था कि एरो की जो डायरेक्शन है, यदि नेगेटिव से नेगेटिव की तरफ कभी भी नहीं आएगी, याद है ना? तीन चीजें बेटा, मान लो यहां नेगेटिव है बेटा, एरो कभी भी ऐसे भूल कर भी मत करना, ठीक है। यदि पॉजिटिव है तो एरो आ भी सकती है या नहीं भी आ सकती, दोनों केसेस है बेटा, याद कीजिए। इसके दोनों केसेस मैंने समझाए थे लास्ट लेक्चर में। फिर क्या है, लोन पेयर है बेटे अपने पास, लोन पेयर की तरफ भी एरो हो सकती है, और इससे बेटे दूर भी जा सकती है, दोनों बातें हैं, समझ गए? यानी कहने का मीनिंग क्या है बच्चों, देखो ऑब्वियसली नेगेटिव से तो एरो दूर ही जाएगी हमेशा, एक ही ऑप्शन है ये, और कोई ऑप्शन नहीं है बेटा। क्लियर हो गया? पॉजिटिव से एरो कभी भी दूर नहीं जाएगी, पहले इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है ऑब्वियसली बेटे, ऐसे तो पॉसिबल होगा ही नहीं पॉजिटिव में। नहीं आया समझ में? बोलो। लॉन पेयर में मैंने क्या कहा है बेटे, इसकी तरफ एरो आ भी सकती है, ठीक है, और एरो इससे दूर जा भी सकती है, ठीक है। अगला केस समझा रहा हूं मैं कि एरो ऐसे भी हो सकता है कि ना आए, सारे समझेंगे धीरे धीरे। क्या ये क्लियर है आपको? ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस। चलिए पहले केस में डिस्कस करते हैं बेटा, लोन पेयर सिंगल डबल। अब इसको कैसे शो करोगे बेटा? हाँ बच्चों देखो एक बार ऑर्बिटल डायग्राम देख सकते हैं हम। यहां पर मैंने क्या बताया था, दो लोन पेयर यदि हैं उनमें से एक ही हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करेगा, कब? यदि वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो रहा है तब। समझ गए बेटा? यानी एक लोन पेयर तो कैसा है बच्चों, ये है पी ऑर्बिटल, और ये कौन सा है, हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल। यदि आपसे कोई ये पूछे कि इस OH में हाइब्रिडेशन, ऑक्सीजन में हाइब्रिडेशन बताना मुझे, बोलो, या हाइब्रिडेशन है बेटा sp2। यदि कोई आपसे ये कहे जरा अब बताओ हाइब्रिडाइजेशन क्या है, यहां है बेटा sp3, अलग अलग है, दोनों ही लोन पे रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो चुके हैं। तो नंबरिंग वन टू, दो सिग्मा बॉन्ड, दो lone pair, so answer is sp3। बात समझ में आ गई बेटे? यहां पर एक लोन पेयर कैसा है जिसने रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर लिया, तो जिसने रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर लिया वो हाइब्रिडेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, रिमेंबर। और ये हाइब्रिडेशन यहां पर क्या आएगी अब sp2, ये बात थी। बढ़ू आगे, ओके, यहां ये, तो यहां हमने क्या, सॉरी यहां O था ना बेटा, OH। तो देखिए मैं यहां क्या शो कर रहा हूं, ये पी ऑर्बिटल है बेटा जिसने हाइब्रिडेशन में पार्टिसिपेट नहीं किया, समझ रहे हो, जिसने हाइब्रिडेशन में पार्टिसिपेट नहीं किया। ये कौन है? और ये लोन पेयर कौन है? ये लोन पेयर है बेटा, इसने नहीं हाइब्रिडेशन पार्टिसिपेट किया है। अब यहां पर ये रेजोनेंस शो कर सकते हैं। बात समझ में आ गई? कोई डाउट किसी को? चले ठीक है। नाउ यदि आपको अब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने हो, मैं बस एक ये समझा सकता हूं बेटे, और फिर उसके बाद आप खुद ट्राई करना। जैसे ये केस समझ लो पहला ही, ठीक है। तो पाई इलेक्ट्रॉन इधर, यही तो पढ़ते आए हम, ठीक है।
हाँ जी, यहाँ तक बोलिए बेटा, क्या वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना है आपको? कोई डाउट किसी को? ठीक है, इलेक्ट्रॉन देखो पहले दोनों किसके थे? ऑक्सीजन के थे। अब इसमें से एक किसका हो गया? इस कार्बन का, यानी एक इलेक्ट्रॉन कम तो चार्ज पॉजिटिव। ठीक है बेटा, यहाँ इलेक्ट्रॉन ज्यादा आ गया तो चार्ज नेगेटिव, सिंपल केस है। नाउ रेजोनेंस हाइब्रिड क्या होगा बेटे? दिस इज, अब डबल बॉन्ड दोनों पर आ चुका है, यस। यहां पर चार्ज क्या रखोगे? पार्शियल पॉजिटिव, और यहां पर पार्शियल नेगेटिव। ठीक है, रेजोनेंस हाइब्रिड बनाने में कोई डाउट? स्टेबिलिटी ऑर्डर दो ही है, ये न्यूट्रल है, ये कैसा है? चार्ज है, so this is more stable and this is less stable. बताओ बेटे, तो ये मैंने कौन सा केस लिया? देखो ये रहा, लोन पेयर से एरो चली गई, लोन पेयर से एरो दूर चली गई, क्लियर हो गया? बढ़ो आगे। सिमिलरली क्या हम ऐसा कर सकते हैं, NH2 हो सकता है बेटा, बिल्कुल सेम, आप ट्राई कर लेना खुद। ठीक है, लाइकवाइज क्या ऐसे हो सकता है, लॉन पेयर तो है, ध्यान से समझिएगा, लॉन पेयर तो है भाई, एरो टुवर्ड्स फास्फोरस भी आ सकती है। बताओ क्या ये बात समझ में आई आपको? किसी को डाउट हो तो इसमें? हाँ बेटा, इसमें क्या है, वेकेंट डी ऑर्बिटल है बेटा। देखो ऐसे ये तो सिर्फ यू ही शो करेगा बस, और कोई ऑप्शन नहीं है इसके पास। एरो इसकी तरफ नहीं आ सकती बेटे, बात समझ रहे हो भाई? यदि आप ऐसा करोगे, ध्यान से देखो मेरी तरफ, ये था, हाँ, ठीक है, आप लोन यहाँ टुवर्ड्स लोन पेयर ले आए, चलो कोई नहीं, करके तो देखो क्या दिक्कत है। अब आप क्या कहोगे सर, चार बॉन्ड तो बना सकता है नाइट्रोजन, मैंने कहा भी था, बिल्कुल ठीक है, पर देखो ना ऑक्टेट में कितने इलेक्ट्रॉन आ गए, टेन इलेक्ट्रॉन्स आ गए, ये पॉसिबल नहीं है। बताइए क्लियर हो गया बेटा? लोन पेयर भी है और ऑक्टेट में कितने इलेक्ट्रॉन आ गए अब, टेन, टेन हो ही नहीं सकते। नाइट्रोजन में मैक्सिमम कितने आएंगे, आठ इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं बेटा। ये क्या है, वेकेंट डी ऑर्बिटल है। अब देखो यहां भी ऐसे भी रेजोनेंस पॉसिबल है, तो इसका मीनिंग क्या हुआ, यदि किसी एटम पर लोन पेयर है और उसकी तरफ एरो आ गई तो एक ही केस है बस, वेकेंट डी ऑर्बिटल है। क्लियर होगा बेटे, क्या होंगे उसके पास, वेकेंट ऑर्बिटल यदि है तो यानी बेटे कौन कौन से एटम्स होंगे, सल्फर हो सकता है, फास्फोरस हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है। मेनली हमारे पास ये पाँच एटम्स हैं, पाँचों क्या बना सकते हैं, इन पाँचों में वेकेंट डी ऑर्बिटल्स हैं बेटे, पाँचों में एरो टुवर्ड्स एटम हो सकती है। क्या इतना समझ में आया? ठीक है, ओके। ऐसे ही बेटे मान लो क्वेश्चन ये आ जाए, भाई बताओ क्या एरो टुवर्ड्स सल्फर हो सकती है? बिल्कुल यस हो सकती है, क्या दिक्कत है, ये लीजिए कर लीजिए, ये भी आपकी बॉन्ड ज्यादा बना सकता है। जैसे यहाँ तो कितने बॉन्ड बनाए हैं, दो बॉन्ड। अब सल्फर बेटे एच टू एस कितने बॉन्ड बनाए, दो, एस एफ फोर चार, एस एफ सिक्स छह बॉन्ड। बात समझ रहे हो ना? पर नाइट्रोजन और nitrogen maximum four bonds, oxygen maximum three bonds, ठीक है, बढ़े आगे। ओके चलो और क्वेश्चन देखते हैं। लेट बेटा आपको ये दे दिया क्वेश्चन, एक ये दे दिया, फिर आपसे पूछा गया बताओ भाई इसमें सिर्फ ये स्कोप है, क्लियर है? फ्लोरीन है बेटा, इसकी तरफ इलेक्ट्रॉन नहीं आ सकते। यदि आप इलेक्ट्रॉन यहाँ ले आओगे तो इसके आउटर मोस्ट कितने हो जाएँगे, दस इलेक्ट्रॉन, पॉसिबल ही नहीं है। समझ गए? यानी कहने का मीनिंग एक और हो गया ना, क्या नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है और फ्लोरीन है, इनके पास क्या है, लोन पेयर है और इन्होंने बॉन्ड बना रखा है, तो इनकी तरफ डायरेक्शन नहीं आएगी, बस ये ध्यान रखना। क्लियर हो गया? इनकी तरफ आ सकती है, यहां सिर्फ एक ही केस है, इनसे दूर जाएगा, इसमें दो केस आ गए, दूर भी जा सकता है और इनकी तरफ भी आ सकता है। तो ये था बेटा वो केस। बोलो क्लियर हो गया? बढ़ो आगे, आ रहा है समझ में? ठीक है, चलो और एग्जांपल लेते हैं। चलिए एक बेंजीन का, फिनोल का एग्जांपल, जरा इसके एक बार रेजोनेटिव स्ट्रक्चर बनाइए। शाबाश, फिनोल के रेजोनेटिव स्ट्रक्चर बना के दिखाओ। मैं ड्रॉ कर रहा हूं, ध्यान अपनी नोटबुक पे रखेंगे।
देखिए बोर्ड पर क्या ठीक है सबके, राइट? स्टेबिलिटी ऑर्डर बताइए, बिल्कुल सेम है। First is equal to fifth बेटा, then second is equal to fourth और then third. Any doubt? Same reason है। फर्स्ट सेकंड आपकी बेंजीन रिंग है, सेकंड और फोर्थ में पॉजिटिव नेगेटिव नजदीक है, इसमें आपके दूर हो गए, बना लेंगे। चले ओ यदि मान लो अब दे दें हम यहाँ एन एच टू हो सकता है बेटे, है ना बच्चों, और यहाँ एन एच आर हो सकता है, एन आर आर हो सकता है, ठीक है। अच्छा बच्चों N H C double bond O R हो सकता है, ठीक है, या ओ आर हो सकता है, और बताओ O C double bond O R ये हो सकता है, ठीक है ना। तो बहुत सारे केसेस हैं बेटा, तो आप इन सभी में बनाकर देखिए, यदि कोई डाउट हो तो मेरे से पूछ लेना। सभी में बिल्कुल सेम केस है बेटा। सभी के पास क्या नजर आ रहा है आपको बताओ? हर एक के पास क्या है बेटा? लोन पेयर है, तो लोन पेयर बेंजीन के साथ कंजुगेशन में आ जाएगा। बताओ कोई डाउट हो, बढ़ा जाए आगे, ठीक है, ओके। जरा ये कीजिए, शाबाश। क्या ऑक्सीजन की तरफ लेकर आओगे? बोलो, कदापि नहीं, है ना, ध्यान रखना है, ठीक है बच्चों। दोनों हाइब्रिड बना लेंगे।
ये हाइब्रिड रहा इनका, कोई डाउट बेटा? Now this is obviously more stable and this is your less stable due to charge. Any doubt? पक्का? चलिए एक क्वेश्चन दो फिर मैं आपको, सॉल्व कीजिए। C S three C O N H two, show resonance, amide है, रेजोनेंस शो कीजिए, शाबाश। और एक हम करेंगे O H C O N H two, बिल्कुल वही बेटा, एग्जैक्टली सेम। इसको आप अपने आप कीजिए। सेकंड वन, सेकंड देखिए फिर ऊपर वाले में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अमाइड में। सेकंड में क्या है बेटा, लोन पेयर नाइट्रोजन का भी इन्वॉल्व हो सकता है और ऑक्सीजन का भी इन्वॉल्व हो सकता है, यानी यहां पर तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे। यहां तो कितने बनेंगे, दो, यहां कितने बनेंगे, तीन। तो तीनों बनाइए और उसमें देखिए बेटा क्या स्टेबिलिटी है। शाबाश, करो, मैं बोर्ड पर मैं कर रहा हूं और आप कोशिश करो एक बार। तो ये हमने बेटा तीन स्ट्रक्चर्स बनाए। आई होप कि आपने भी यही किया होगा। यदि आप रेजोनेंस हाइब्रिड बनाएंगे, हर एक के पास डबल बॉन्ड करेक्टर आ चुका है, जिसमें से नाइट्रोजन पर पार्शियली पॉजिटिव है, इस ऊपर वाले ऑक्सीजन पर पार्शियली नेगेटिव है और इस ऑक्सीजन पर पार्शियली पॉजिटिव। क्या इतना समझ में आया बेटा ये? हाँ, okay. Now tell me what's the order of stability. शाबाश कीजिए, इसका स्टेबिलिटी ऑर्डर बताइए मुझे। हाँ, first one most stable being neutral first, then बोलो। देखो इसमें और इसमें देखना आपको, नाइट्रोजन पर चार्ज पॉजिटिव है भाई, ये तो कॉमन है ना, यहां भी ओ नेगेटिव ओ नेगेटिव, किसकी तरफ देखोगे हम? पॉजिटिव चार्ज। यहाँ नाइट्रोजन पर पॉजिटिव है और यहाँ ऑक्सीजन पर पॉजिटिव है। क्या पॉइंट बताया था?
लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर पॉजिटिव चार्ज हो, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर नेगेटिव चार्ज हो, यही तो था। अब यहाँ बात किसकी है? पॉजिटिव की। तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ होना चाहिए? लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर। और कौन सा इसमें से positive, sorry less electronegative? Nitrogen. तो यहाँ ये चार्ज ज्यादा स्टेबल होगा, इसमें चार्ज कम stable. So what's the order? First, third, second. Any doubt? बढ़ा जाए आगे। देखिए अब हम करते हैं बेटा, ये देख लीजिए कुछ एन एच, ये मैंने तीन कंपाउंड लिखे हैं, चलो एक और लिख देता हूं, पिरिडीन लिख देता हूं। पहले आप पिरिडीन के स्ट्रक्चर बनाइए, इनके बाद हम करेंगे। पिरिडीन के स्ट्रक्चर बनाओ, दैट इज योर पिरिडीन। कितने बनेंगे? दो बनेंगे। क्या बताया था मैंने आपको? ये लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं होगा। यदि डबली बॉन्डेड एटम पर लोन पेयर आ जाता है तो वो लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व कभी भी नहीं होगा। बस सिंपल सा रूल है बेटा, ध्यान रखेंगे, है ना। तो इसके सिर्फ दो ही स्ट्रक्चर होंगे, यानी फिर इन्वॉल्व कौन होगा? सिर्फ इसके पाई बॉन्ड ही इन्वॉल्व होंगे, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ा जाए आगे, ठीक है। इसमें बताओ इन स्ट्रक्चर्स में ये कौन कौन से हैं? पायरॉल, फुरान, थायोपीन, इनके नाम है बेटा, ठीक है ना। चलो एक बनाओगे, इसे एक में कर लो। हाउ मेनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, चलिए ड्रॉ करो, शाबाश। मेरी वेट मत किया बेटा, शुरू करो। बस मेन है इसके बाद कि हमने स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या बताना है, मेन ये है बेटा क्वेश्चन अपना, ठीक है ना। What will be the stability order?
इसके बाद हमें स्ट्रक्चर फर्स्ट मिल जाएगा। ये आपके पांच स्ट्रक्चर्स मैंने ड्रॉ किए, ठीक है। तो बेटा जी आ, बताइए स्टेबिलिटी ऑर्डर, शाबाश, do fast, what will be the stability order? Obviously सबसे पहले आप फर्स्ट करो, न्यूट्रल है, बाकी सब में क्या है, चार्ज है। क्या करेंगे? सभी में नाइट्रोजन पर चार्ज पॉजिटिव है, सभी में नाइट्रोजन पर चार्ज पॉजिटिव है ना, बताओ है या नहीं? और कार्बन पर चार्ज नेगेटिव है। फिर भी इनका जो स्टेबिलिटी ऑर्डर है अलग अलग है। हमें यहां पर दो स्ट्रक्चर एक जैसे दिख रहे हैं, ध्यान से देखोगे तो कौन सा structure second and structure fifth एक जैसे हैं, थर्ड और फोर्थ एक जैसे हैं। सोचिए, दिमाग लगाइए, शाबाश करो। थर्ड फोर्थ में मैंने आपको एक रूल बताया था, ध्यान कीजिए कि पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज नजदीक होने चाहिए, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा रहती है। पर याद करो बेटे, एडजेसेंट पे ना हो, रिमेंबर बॉन्ड बन जाए, याद है ना? पर यहां पर पॉजिटिव नेगेटिव एडजेसेंट पर है, पर ये बॉन्ड नहीं बना सकते भाई। तो एक ही मुद्दा बच गया अट्रैक्शन का। नहीं आया समझ में आपको? बेटा जी एक बात बताओ मुझे, मैं ये वाला यहां लिख रहा हूं, आप मुझे एक चीज बताओ। अरे भाई नाइट्रोजन ने चार बॉन्ड तो बना ही रखे पहले, पांच कहां से बन जाएंगे? तो ये बॉन्ड नहीं बना सकते, बॉन्ड नहीं बना सकते, तो एक फैक्टर बच गया अब हमारा कि पॉजिटिव नेगेटिव नजदीक है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा रहेगी, स्टेबिलिटी ज्यादा रहेगी। तो बस तो वो रूल लगाओ। अब बताओ क्या आएगा बेटा? First then third is equal to fourth और second is equal to fifth. बताइए क्या ये समझ में आया? बोलो बोलो, पक्का? चलो आगे, ठीक है। रेजोनेंस हाइब्रिड शो कर लोगे बेटा? हाँ, ध्यान से देखेंगे, पॉजिटिव, अ, नेगेटिव चार्ज सभी कार्बन पर आ चुका है, क्लियर है। और नाइट्रोजन पर क्या चार्ज रहा है, पॉजिटिव रहा है, सभी में डबल बॉन्ड आ चुका है, तो यानी एक सर्कल भी ड्रॉ कर सकते हैं हर एक पर, यहाँ partially negative, partially negative, partially negative और यहाँ पर पार्शियली पॉजिटिव, ऐसे आपका हाइब्रिड बना। बढ़ा जाए आगे। हाँ चलो एक मैं यहाँ क्वेश्चन लिख रहा हूं, देखना, ट्राई करना करने की, ठीक है। This is the question, see here, involve होंगे रेजोनेंस में? बोलो बोलो, नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये यस, ध्यान रखना। तो ये था बेटा लोन पेयर और मल्टीपल बॉन्ड कॉन्जुगेशन। कोई डाउट हो तो बताइए, बढ़ा जाए आगे, ठीक है। नेक्स्ट केस लेते हैं, multiple bond and single electron conjugation, multiple bond single electron conjugation. जैसे सबसे सिंपल उठाते हैं ये, ये है बेटा फ्री रेडिकल है ऑब्वियसली बच्चों, यानी एक तरह से मैं क्या कहना चाह रहा हूं, फ्री रेडिकल कॉन्जुगेशन, कि फ्री रेडिकल में हम कैसे कॉन्जुगेशन शो करेंगे, कैसे रेजोनेंस शो करेंगे। नॉर्मली बुक्स में क्या है, क्या दिखाया जाता है वो दिखा, मैं आपको दिखा रहा हूं पहले, ये ऐसे दिखाया जाता है बेटे, ये रिप्रेजेंटेशन गलत होता है बेटा, ध्यान रखेंगे, हम ऐसे नहीं करेंगे बच्चों, राइट। आप क्या करेंगे, दिस इज सिंगल इलेक्ट्रॉन, अब कैसे रेजोनेंस शो करनी है, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन है बेटा, ये एक इलेक्ट्रॉन है, ध्यान देखो हाफ एरो, ठीक है, और ये फिर इसके ऊपर, that is the correct representation. Full arrow show नहीं करोगे यदि फ्री रेडिकल आ जाते हैं तो उसमें क्या, कौन सी एरो होनी चाहिए, हाफ एरो होनी चाहिए, बस आप ये चीज ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये आपके रेजोनेंस बन जाएगा बेटे, both are equal, equal resonance structure है, सो स्टेबिलिटी क्या रहेगी दोनों की, सेम रहेगी। क्या ये हो जाएगा आपको? हाँ हाइब्रिड में बेटे देखो इसको, इसको ना ऐसे करेंगे, हालांकि अब देखो रेडिकल इस पर आ गया, रेडिकल उस पर आ गया, हम इसको ऐसे शो कर सकते हैं, पहले तो ये डबल बॉन्ड बनाओ, पार्शियली रेडिकल दिखा दो, बजाय पार्शियली पॉजिटिव, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव तो है नहीं ना बेटे, तो आप क्या शो कर दो, partially negative, sorry partially single electron, है ना। मीनिंग क्या समझे इसका, पार्शियली सिंगल, कि एक बार इलेक्ट्रॉन ये सिंगल यहां भी गया और यहां भी गया, है ना, ध्यान रखना इस तरह हो जाए बेटा। चले ओके, नेक्स्ट देखिए फिनाइल फ्री रेडिकल, कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे? शाबाश, हाँ जी पांच बनेंगे, बोलो क्लियर है, बन जाएंगे ना पांच, शाबाश। फिर निकम्मे हो, ये रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं होगा। जब डबल बॉन्ड पर positive negative lone pair single आ जाता है तो वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं होगा। कौन सा रेडिकल है ये? फिनाइल फ्री रेडिकल। क्या है बेटे? This is phenyl free radical, यानी phenyl free radical, phenyl carbocation, phenyl carbanion, इन दोनों के, तीनों के दो ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर रहेंगे। क्लियर है? फिर गलती करोगे? करोगे बेटा, हो ही नहीं सकता, बार बार बता रहा हूं। चला जाए आगे, बेंजीन के ही पाई इलेक्ट्रॉन घुमाओ, उसको वहीं रहने दो। बेंजाइल फ्री रेडिकल का खुद करके देखना, दिस इज योर, ये मैं तुम्हारे लिए छोड़ रहा हूं, बेंजाइल फ्री रेडिकल। पहले कौन सा था जो सब, सबसे पहला एग्जांपल हमने किसका दिया था बताओ? वो था एलाइल फ्री रेडिकल, है ना, एलाइल, विनाइल, बेंजाइल। बोलो सर याद नहीं है, है? देखो इधर, ये कौन, दिस इज व्हाट, अरे बताओ, ये है विनाइल फ्री रेडिकल, ये कौन सा है? एलाइल फ्री रेडिकल, और वो कौन सा है? बेंजाइल फ्री रेडिकल। क्लियर है? तो बताओ बेंजाइल कितने बनेंगे? पांच बनेंगे, इसके पांच बनेंगे, ठीक है। यहां विनाइल में there is no resonance, allyl में रेजोनेंस है तो दो बनेंगे, बेंजीन में है पांच बनेंगे। याद करो मैंने क्या समझा रखा है, यदि उस ग्रुप में खुद में रेजोनेंस नहीं है, सिर्फ बेंजीन के साथ इन्वॉल्व हो रहा है तो पांच बनेंगे। कर पाएंगे? ओके डन। तो बस इतना ही बेटे इसमें तो। ओके नेक्स्ट केस ले लेते हैं। नेक्स्ट केस ऐसा है बेटा, मल्टीपल बॉन्ड और वेकेंट ऑर्बिटल का है। किसका है? Multiple bond and vacant orbital conjugation.
For example this is, यहां बोरोन का ऑक्टेट अनकंप्लीट है बेटा, इसके आउटर मोस्ट में छह इलेक्ट्रॉन है, तो दो तो ऑक्टेट तो पूरा कर ही सकता है भाई। बी एफ थ्री है, बी सी एल थ्री है, क्या काम करते हैं? लेविस एसिड, तो एक ऑर्बिटल खाली है इनका, तो ये इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं। So behave as Lewis acid, ये पढ़ा हमने, है ना। अब यहां पर बेटे एरो किसकी तरफ आएगी? Towards this. अब इसको थोड़ा ध्यान से समझिए, बोर्ड पे ध्यान दो, तुम मत करो इसको। देखो इसको बच्चों मैंने ऐसे शो किया, यहां मैंने चार्ज नेगेटिव लिखा। बोरोन के आउटर मोस्ट में कितने होते हैं बेटा बोलो? One S two, two S two, two P one, there are three electrons. और यहां कितने आ गए? चार आ गए, एक ज्यादा तो चार्ज नेगेटिव रख दिया हमने, ये तो पढ़ते आए हैं फॉर्मल चार्ज में, ओके। और यहां चार्ज पॉजिटिव। अब देखो मिस्टेक कहां करोगे, भूल कर भी नहीं। सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, बोरॉन नॉर्मली तीन बनाता है, मैक्सिमम चार बना लेगा, पांच तो मत बनाना है भाई, बोलो, ठीक है ना। तो ये एरो भूल कर भी नहीं लेकर जानी है, यानी बेटे नेगेटिव से एरो जरूरी भी नहीं है जाए, है ना भाई। देखो मैंने क्या मना किया था, देखो ये कभी भी नहीं होगा, उसकी तरफ तो एरो लेकर मत आना। हाँ नॉर्मली हम सारे एग्जाम्पल ये पढ़ते आए हैं, उससे एरो दूर लेकर जाए, पर देखो ना इस एग्जाम्पल में ये भी तो हो गया कि ऐसा नहीं हुआ। देखो ध्यान से, ऐसा हो गया ना बेटा, इतना बढ़िया एग्जाम्पल, तो ध्यान से करो। तो फिर कौन से इलेक्ट्रॉन जाएंगे? वही इलेक्ट्रॉन जाएंगे जो आए थे। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएंगे, इसका नेगेटिव खत्म और इसका पॉजिटिव खत्म, तो ये वापस इसमें चेंज हो जाएगा। नहीं आया समझ में? तो what will be the resonance hybrid, right? हाँ बेटा यही आएगा, पार्शियल बॉन्ड, यहां पार्शियली नेगेटिव और यहां पार्शियली पॉजिटिव। कौन सा ज्यादा स्टेबल है दोनों में से? Obviously first one more stable, less stable. Any doubt बेटा? बढ़ा जाए आगे, ठीक है। अभी हालांकि एग्जांपल तो मैं पहले ले ही चुका हूं तुम्हारा। देखो क्या एरो ऐसे आ सकती है क्या? यस और नो? ध्यान से, क्लोरीन रहा बेटे, मना क्यों कर रहे हो भाई?
इतनी जल्दी भूल जाते हो, दस मिनट पहले बताया था। क्या बताया था सुनो, यदि यहां पर नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, क्लोरीन है, तो एरो भूल कर भी मत लेकर आओ, ठीक है। और यदि यहां पर क्या क्या हो, क्लोरीन हो, ब्रोमीन हो, आयोडीन हो, फास्फोरस हो, सल्फर हो, तो ले आओ। क्यों? इनके पास क्या है? Very good, vacant d orbital. समझना है बेटा, ऑर्गेनिक बेटा समझो, रट्टा मारोगे ना बेटा नहीं आएगी ऑर्गेनिक समझ में। फिजिकल केमिस्ट्री नहीं है बेटा कि फार्मूला रट्टा मार लिया और उसे आपने न्यूमेरिकल सॉल्व कर लिया, वहां थोड़ी बहुत पॉसिबल है, ऐसा नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि फिजिकल केमिस्ट्री रट्टा तो वहां भी चलेगा, but at least if you want to solve numerical तो फार्मूला तो आना ही चाहिए ना। और यहाँ सारे कॉन्सेप्ट समझने हैं कि एरो कैसे लेकर जानी, कैसे नहीं लेकर जानी। बढ़ा जाए आगे, चलो ओके। नेक्स्ट केस है बेटा lone pair positive charge conjugation. मैं कुछ एग्जांपल लिख रहा हूं, फटाफट करेंगे। Lone pair and positive charge, positive charge भी हो सकता है या वेकेंट ऑर्बिटल भी हो सकते हैं। चलो आप रेजोनेंस शो कीजिएगा। एक सेकंड बेटा, गलत हो गया बच्चों, रेजोनेंस शो कीजिए जल्दी जल्दी। चलो स्टेबिलिटी ऑर्डर बताना है आपको हर एक में, ठीक है। कीजिए शाबाश। चलिए बेटा, ये कुछ एग्जांपल लिखे मैंने। मोस्टली में क्या है, lone pair positive, lone pair positive, lone pair positive. तो arrow always towards positive charge यदि गई तो, है ना।
क्या पहला ये ऐसा ही है? ड्रॉ कर लिया सभी ने? चलो ऐसे ही बस मेन क्या ध्यान देना बेटा जी, आ, बोलो, आपको स्टेबिलिटी ऑर्डर बताना है, ठीक है। लाइकवाइज इसको यहां करो, इसको यहां करो, इसको यहां करो और इसको यहां करो, बाकी सब आप करेंगे। मैं आपको दो एग्जांपल से समझा देता हूं, बिल्कुल सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है, सारे सिमिलर एग्जांपल दिए मैंने। चलिए इन दो को एक्सप्लेन करते हैं। Which is most stable, first second, हर एक में पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, यहां भी आएगा, हर एक में, दोनों रेजोनेटिव स्ट्रक्चर में पॉजिटिव चार्ज आएगा। चेक क्या करना है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, remember this. सो बोलो बेटा, more stable less stable, clear है? बोलो ध्यान से जरा देखना एक बार, जो मैंने बोल दिया उसी में हाँ में हाँ मिला लेते हो। This is more stable, ये क्या है? मोर स्टेबल है। यहां ध्यान दो बेटा, लोन पेयर तो है ही ना इधर, ये तो है भाई, लोन पेयर तो है। डिफरेंस देखिए इन दोनों स्ट्रक्चर्स में, यहां ऑक्टेट कंप्लीट है, वहां ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। तो क्या बताया था, ऑक्टेट कंप्लीट है तो उसको सबसे आगे लेकर आओगे, और आपने क्या देखा, पॉजिटिव चार्ज, तुरंत हाँ मिला लेते हो। प्रायोरिटी किसको रखना है बेटे, ऑक्टेट को रखना है। सेकंड में ध्यान से देखिए, दोबारा फिर पॉजिटिव चार्ज किसके ऊपर है, ऑक्सीजन पर, यहां पॉजिटिव कार्बन पर, पर this is more stable, this is less stable, again due to octet rule. Any doubt? कर पाएंगे? ये सारे एग्जाम्पल ऐसे हैं जिसमें positive charge more electronegative atom पर आएगा पर वो मोर स्टेबल होगा। क्या कहा है मैंने, समझ रहे हो? Positive charge more electronegative atom पर आएगा पर उससे क्या हो जाएगा, ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा हर एक का, किसमें, कार्बन कार्बन कार्बन, हर एक में। जैसे इसमें किसका हो गया, नाइट्रोजन का। तो बेटा जी ये ध्यान रखना है, जिसका ऑक्टेट कंप्लीट वो ज्यादा स्टेबल कर पाएंगे। ये क्वेश्चन कीजिए लास्ट, दिस क्वेश्चन, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
ओके, तो ऐसा ही गया, यहां पर डबल, तो ये बना बेटे। तो बताइए कौन ज्यादा स्टेबल है? डू फास्ट, जल्दी करो, फर्स्ट और सेकंड। ध्यान से देखिए, ऑक्टेट हर एक में कंप्लीट है, डोंट वरी बेटे। यहां लोन पेयर तो है ही ना एक, इसको क्यों छेड़ रहे हो भाई? हर एक में ऑक्टेट कंप्लीट है। अब आ जाओ चार्ज की बारी, यहां लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर है, यहां मोर पर है, so this is more stable and this is less stable. बोलो नहीं आया समझ में? पक्का? जरा ये एग्जांपल देखो, क्या पॉसिबल है? अब दो तीन एग्जांपल थोड़े मिसलिनियस ले लेता हूं। पॉसिबल है? जैसे इलेक्ट्रॉन लेकर जाओगे फ्लोरीन के आउटर मोस्ट में कितने भर जाएंगे? दस electron, can't expand their octet. और यदि यहां पर क्या हो बेटा जी, C L, B R, I etcetera, तो इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं। क्लियर है क्या? श्योर। और क्या कौन हो बेटा? चाहे फास्फोरस चाहे सल्फर। तो यहां परमिशन है भाई, ले जाओ इलेक्ट्रॉन, कोई दिक्कत नहीं। यही आपको छोटी छोटी चीजें ये समझनी बेटा। बढ़ो आगे, हम्म, ठीक। एक दो क्वेश्चन और देखिए। एक है ना क्वेश्चन आता है, आ, क्या है क्वेश्चन देखो सुनो, हालांकि आएगा भी कराऊंगा मैं। एसिड बेस का एक छोटा सा क्वेश्चन ले रहा हूं, नेक्स्ट टॉपिक अपना एसिड बेस ही रखेंगे। कौन जल्दी एच पॉजिटिव देगा, ये क्वेश्चन है, यानी कौन ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है, ठीक है। तो एच पॉजिटिव मैंने यहां से निकाल लिया, एफ एफ एफ, तो चार्ज नेगेटिव। ऐसे ही यहां से भी हमने निकाल लिया C C L C L C L, this one. जो ज्यादा स्टेबल होगा, एच पॉजिटिव देकर जो जिसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी वो जल्दी एच पॉजिटिव देगा। सिंपल है ना। अब डिटेल से करेंगे, don't worry. Acid base concept detail से करना है, वहां आएगा ही क्वेश्चन। अब बताओ क्या ये पॉसिबल है? क्या ये पॉसिबल है? There is no resonance here. ये ज्यादा स्टेबल है। कितने रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेंगे? देखो यहां लेकर गए भाई, हर एक पर ही तो क्या हर क्लोरीन पर नहीं आ जाएगा? हम्म, C L C C L double bond और हेयर सी एल।
नहीं आया समझ में? चार्ज नेगेटिव, यहां पर भी, यहां पर भी, ठीक है। तो कितने बन जाएंगे टोटल? चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएंगे। बोलो समझ में आया या नहीं आया? कैसे आएगा, क्यों आएगा बेटे? भाई इसने बॉन्ड बना लिए, चार बॉन्ड बन गए, क्यों आएगा पॉजिटिव? तो रेजोनेंस हाइब्रिड क्या कैसे शो करोगे? C L C C L C L. क्या ऐसे नहीं होगा? यस और नो? ध्यान से देखिए, partially negative, partially negative, partially, यहां भी पार्शियली नेगेटिव, तो ये इसका रेजोनेंस हाइब्रिड हो जाएगा। कर पाएंगे? श्योर? चलो बेटा आज यहीं तक करो, कल बेंजोइड स्ट्रक्चर के रेजोनेंस के क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है। आया कुछ समझ में आज? सारा आ गया? रेजोनेंस के सारे केसेस कंप्लीट हो चुके हैं। कल स्पेशली बेंजोइड के ले लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम लेंगे रेजोनेंस इफेक्ट या मेसोमेरिक इफेक्ट, ठीक है। उसके बाद रेजोनेंस आपका लगभग खत्म हो जाएगा। एक एस आई आर इफेक्ट भी करवाना है, करेंगे, चलो ठीक है। थैंक यू बच्चों।